हेलो फ्रेंट्स जैसे आप देख रहे हैं आज Redmi Note 10 एक 5G handset मेरे पास है और यहां पर आप देख सकते हैं यह इसका layout है और layout जो होता है फ्रेंट्स है कि यह PCB के image होती है जिसके अंदर आपको components और सारे ICO के उपर उनकी एक identification कुछ एक numbers होते हैं जैसे आप देख सकते हैं जितने भी IC होती है हमारी integrated circuit उसे हम U से denoate करते हैं और सारे components भी होते हैं बहुत सारे जैसे आप देख सकते हैं C से capacitor और L से coil वगारा diode D से TVS हमारा TVS diode इसके love friends आज जो बात करने वाला हूँ है यहाँ पे एक ringer PA के बारे में बात करने वाला हूँ जिसे हम preamplification भी कहते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका यह CPU और यह MMC है यह 5G handset है और इसमें एक नया ringer PA लगकर आया जैसे कि आप देख सकते हैं U2202 हला कि इससे पहले दूसरे handset में भी मैंने इसको देखा है बट यह काफी सारे student को शायद नहीं पता होगा इसलिए मैं यह video उनके लिए बना रहा हूँ जो सारे हमारे technician भाई है या subscriber है या फिर YouTube के followers है उनके लिए यह video में बना रहा हूँ तो U2402 जो है एक ringer PA है अगर हम यहां पर diagram में search करेंगे U2402 यहां पर आप देख सकते हैं मैं यहां पर search करके already रखा हूँ तो यह हमारा एक speaker के लिए जो sound होती है हमारी boost करके हमको मिलती है जिसको हम pre-amplification कहते हैं या फिर ringer PA कहते हैं यहां पर देख सकते हैं इसका number भी आपको इस तरह से देखने को मिल अगर कि जो के ball IC होती है और यह जो इसकी leg IC है अब अगर हम इसमें देखेंगे तो friends यहां पर आप देख सकते हैं इसमें 20 total 20 leg का यह IC है जैसे के आप देख सकते हैं तो आज इसकी में detailing करने वाला हूँ कहां पर कौन सी line input हो रही है कहां से out हो रही है तो सबसे पहले अगर ह यहां पर voltage for system liquor है तो यह जो supply आ रही है DC DC charging AC से आ रही है इसके अलावा यह जो supply आ रही है friends यहां पर जो देख सकते हैं यहां से होते हुए एक cap के थूरो यहां पर in हो रही है जो के 100 NF का cap है नैनो फेराट जिसे आप कहते हैं तो तीन नमबर pin में इसके हमारा VPS supply जो होती है 3.6 से 4.2 के बीच में आपको 3 नमबर में in हो जाएगी उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं filtration के लिए 2 cap लगकर है और उसके बाद यहां पर एक boost coil आपको देखने को मिलेगा इस IC के पास में जिसका नमबर L2488 याने 2488 जो के L2488 यहां पर आपको देखने को मिल जाएग तो इसके साथ यहां पर जब positive voltage हम दे देते हैं तो साथ ही साथ इसको positive ground भी चाहिए तो यहां पर PG&D यहां पर देख सकते हैं आप यह सारे इसके ground pin है 1, 16, 11, 6, 13, 12, 15, 14 यह सारे इसके ground pin से इतने pin आपको ground मिलेंगे अगर ground की बात करें 3, 3, 6, 7, 8 pin आपको इसमे ground मिलेंगे इसके अलावा 5 नबर भी आपको ground मिलेगा तो सबसे पहले हम इसको input supply जैसे दे दिये हैं तो इसके अलावा friends हमको इसको चाहिए communicate करने के लिए CPU से I2C line जो होती है हमारी वो यहां पर आती है जिसके अंदर हमको SDA और SCL की line होती है जिसको हम serial clock और serial data जिसे कहते हैं CPU और master और slave के बीच में communication होती है ताके तब जाकर यह IC यह work करने लगती है क्योंकि हमारा जो android है हमारा जो handset है यह android mobile है यह तब ही work करेगा जब CPU से communicate करेगा जब order करेगा तो CPU के लिए जो दो line आती है यहाँ पर आप देख सकते हैं 9 number और 9 number हमारी serial data की line है और 10 number जो है यह clock की line है तो यह दोनों line यहाँ से CPU से connected होती है इसके अलावा अगर 4 number पर देखें आप reset and licker है reset negative यह भी जो line है हमारी यह audio PA के लिए reset line है यह भी जो line होती है आपकी CPU से connected होत जो अगर आप देखें 2401 यही पर test point होगा इसका तो यहाँ पर हम डाल देते हैं TP2401 यहां से next करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी IC के पास में एक test point रखा गया है जहाँ पर आप reset line की supply को check कर सकते हैं यहाँ पर और जो I2C line हमारी यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कोई component बताया नहीं गया बट 9 नंबर और 10 नंबर इस IC का एक नंबर यहाँ से चिरू होता है तीन चार पांच छे साथ तो यहाँ पर आपको चेक करना होगा यहाँ पर देख सकते हैं चार पिन चार पिन चार पिन चार पिन बारा पिन और यहाँ पर देखें तो इस side मे 9 नंबर और 10 नंबर पर देखने को मिलेगी इसके लावा जो audio के signal होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं audio के positive और negative signal जो के यहाँ पर बीच में series में आपको capacitor मिलेंगे उसके बाद यहाँ से यही signal pass होते हुए capacitor से 100 nf के दो cap है series में 7 नंबर पर positive supply आ जाएगी और 8 नंबर प को input मिल गया इसके साथ-साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं यह 17 और 19 नंबर के भीच में आपको एक series में cap मिलेगा उसके बाद दो cap यहाँ पर parallel में आपको देखने को मिल जाएगे जहाँ पे VREG और VBST supply यहाँ पर देखने को मिलेगी तो तब जाके दोस्तों इतना सब इंपूट जब मिलता है यहाँ पर जब switching होती है तो यह audio के जो input इस IC को मिले थे वही यहाँ से यह positive और negative की शकल में speaker PA out positive speaker PA out negative की शकल में यह बाहर निकालेगी तो सबसे पहले यहाँ पर इसको दो coil मिलेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं सीरीज में दो coil है बी चोवीस पसपन चोवीस चपन जो आप यहाँ पर बिलकुल IC के नीचे आपको देखने को मिलेंगे यहाँ से आप connect करके आपका speaker बजा के देख सकते हैं गाना बजा करके के आपका speaker काम कर रहा है के नहीं कर रहा है उसके ब बजा करके कुल टेस्टिंग कर सकते हैं हैं सट को बंद करके और इसकी supply के साथ connected होनी चाहिए जो के आपके 20 नंबर और दो नंबर के साथ connect होती है इसके साथ साथ फ्रेंड्स यह जो supply है हमारी नीचे speaker के जो tips होते हैं उन सारी tips पर जाती है और वहीं पर हमारा speaker जिसे आप आप गाना बजाएंगे या फिर आपको call आएगा तो बहुत ही जोड़ से आपको sound सुनने को मिल जाती है तो यह तो दोस्तों एक छोटा सा एक छोटा सा update है हमारे fresh air students के लिए अगर आप पहले से काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है और आगे बढ़िए आप और knowledge इ पैसा कमाईए और अपनी फील्ड को बहुत उन्से लेवल पर लेकर जाएं दोस्तों फोन भी खेदरावाद की टीम का यही एक सपना है कि जो mobile industry है इसको हम ज्यादे ज्यादा बच्चों को काम सिखाएं और उनके business को हम और आगे बढ़ाएं उनका काम वापस ना जाएं औ मोबाइल ट्रेनिंग की लाइन में आते हैं मोबाइल रिपेर करने के लिए मोबाइल इंजिनियर बनते हैं तो हमारी ये कोशिश है कि उनको ऐसा ना लगे कि यह लाइन में कुछ नहीं कर पाऊंगा दोस्तों बहुत स्कोप है इस लाइन में आप काम अच्छे सीख करेंग करती हैं जितने बच्चे आते हैं उनको हैने स्किल के साथ साथ सरकिट की नौलेज देते हैं ताके वो जा करके अच्छे से काम कर सके दोस्तों नेक्स बैक 27 जून से हैं आज ही वाटसप करके अपनी सीट बुक करा लिजिए क्योंकि फ्रेंड्स इंडिया में बहुत से इं काम को देखके चले जाते हैं उसके बाद भी उनको सीखने को कुछ नहीं मिलता है दोस्तों हैत्राबाद आजाए यहाँ फोन फिक्स हैदराबाद में हमारे यहाँ पर पूरे एक्स्पिरियंस फेकल्टी है आपको 100% सतिस्फेक्शन की मैं गैरंटी देता हूं आपको अग काम सिखाना एक बहुत अलग बात होती है दुकान में बैटके बहुत सारे टेगनिशन हमारे काम करलेते हैं लेकिन बच्चे जबाते हैं तो इनको सिका नहीं पाते हैं फिक तीम परीकर करॉत करते क्लास के अंदर आपको अपडेट करते रहते हैं आपको नहीं-णहीं चीज़ें सिखाते हैं कुछ भी ऐसा नहीं आपको देखने मिलता है आपको ज़रूर बता दे इसके अलावा फ्रेंड्स और भी बहुत सारे डबल पीए लगके देखने मिल रहे हैं फाईजी एंडसेट म हमारे फालवर्स के साथ हमारे सब्सक्राइबर के साथ तो हम आपके लिए कुछ नगुछ नया लेकर आते रहेंगे फोनफिक्ट हैदराबाद की टीम अपडेट होती रहेगी साथी साथ हमारे शुडेंट को भी अपडेट करेगी हमारे फालवर्स हमारे सब्सक्राइबर क के साथ जुड़ जाईए अपने आपको अपडेट करिए और अच्छे इंकम दमाईए थैंक यू वेरी मुच फ्रेंट्स अपने आप दो अलबाद बताईए क्या कहना चाहेंगे फोन फिक्स के बारे में सर बहुत दो डिफ्रेंट आया काम करने में पहले सर्केट की नौलिज नहीं होते थी हमको सिमेट्टिक का कोई भी नौलिज एक पड़िसे का नौलिज नहीं होता था काह से काह लाइन जा रही किसा टेस्ट करने का है कुछ नहीं पता होना था अभी क्या पहले आइशी उखाड़ो लगाओ एक carriage etti नहीं हो गया तो इसको सिधा सब्सक्राइब करना चाहेंगे क्या काम करना चाहिए एक टेक्निशन को कर सकता है अगर लीगल काम करें तो पैसे अच्छे कमा सकता है क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे आप तो ऐसे बच्चे तो सोचते होंगे उनको क्या बोलना चाहेंगे आगर आप लोग देख रहे हैं तो मैं यह बोलना चाहूंगा आप बेफिकर होके चले आओ कोई दिक्कत नहीं है इधर खाने का भी अच्छा मतलब ब्यवस्ता है बाहर आप खा सकते रहने कभी एकदम अलग को लगाए फोन-विक्स की अंदर सरु यहां मैंने वीडियो देखा था ऊंप्लस का कोई मोडल मुछे याद मैने देखा था इनका नाम है सरु लोगाम है सागड्यान है कि कोई इतना मतलब हैवी काम और वेगर क्या नामें वेगर किसी टूल के करें तो आसान नहीं होता सरा यह जादू की पुड़ी नहीं है कि आप खाओ तो सुबह में जो है समय तो मैं पूछते थे तो रिप्लाइ आता था तो आपको पूछ रहे मतलब क्वेस्चन का इसा कुछ सब्सक्राइब कर दिया तो अभी मैं इधर आया तो दो साल के बाद मैं मतलब मैं काम स्टार्ट किया हूँ जो कि मुझे है कि मतलब नॉलिज आ गया लाम दिला अधिक नहीं है एक बार इनके लिए दोड़ार क्लाप्स वसीम अंसारी के लिए दोड़ार क्लाप्स आधि जनों से लड़ लिए गया तो वसीम ये क्लास के चाहिए सबसे छोटे उमर के लड़के है और यह टाइम पे इनको समझदारी आ गई कि एक लाइन में जाना चाहिए और इसी लाइन में यह आए कि जिसमें बहुत पैसा कमा सकते अगर दूसरे जितने भी फिल्ड है उसमें अगर आप कंपेर करेंगे हमारे पास क्या है एक मूबाइल बना कम से कम पांस कर energis व को कर लाइन में इसने बाइन नाया की जिसमें और यहां इसे एक दम डिपली मिलती है और हाड़ वेर है interacting झाल सकते हैं भी हाड़ पॉैर प्रॉब्र प्रॉलम है और इसको मूं पूरप्षाइब कर सकते हैं और बट जो कैपसिटर राजिस्टेंस उसकी नालेज नहीं थी तो हमें फिरोज सर ने उसको एकदम डीपली से समझाया कि वो पैलल है या फिर सीरीज है उसको कैसे फाइंड कर सकते हैं अगर एक कैपसिटर मिस है तो हमारा फोन डेट हो जाता है उसके वज़े से सर को हमें बहुत सपोर्ट मिला और मैंने अपना फोन भी लाया था कितने फोन लाया था सर मैं 15-16 फोन लाया था मैं उसमें से 8 फोन बना चुगा 8 फोन बना लिए क्या वाद भाई एक बार 2000 क्लास उनके लिए इमांदारी से बोल रहा है वाद जैने दो जी बोलते हैं चुपा लेते हैं बाखी आप लोग यहां पर जो आप खुद बनाएं के सर बनागे दिए सर ने मुझे गाइट किया सब्सक्राइब करते हैं और कोई भी फोन वापस नहीं जाएगा यह मेरी गारंटी है क्या आप यहां पर आया आप देली पे गए थे देली की स्ट्वरी बताओ एक और स्ट्वर्ट को लिए सर मैं दिली गया था मैं एक मसीन लेने के लिए जो की सियो टू होती है तो मैं वहाँ पर रुका एक दिन और मेरे वहाँ पर एक स्टुडेंट थे जो भी वहाँ पर कोर्स कर रहे थे तो मैंने उनसे रात में बात किया और उनसे मैंने कुछ सवाल भी पूछा तो उन्होंने मेरे क्वेश्चन का एंसर नहीं दिपाया जो की उन्होंने साथ दिन तक क्लास अटेंड कर लिया था तो उन्होंने मेरा नंबर वहाँ से नोट किया बोला भाई अपना नंबर दीजे मैंने उनको नंबर दिया फिर वहाँ से उन्होंने आने के बाद अपने दुकान पर वो काम नहीं कर पा दे तो उन्होंने मुझे कॉल किया कि भाई यहाँ पर हम ट्रेसिंग नहीं कर पा र और मैंने उनको यहां लेका आया और यह बंदे के उपर सबसे बड़ा रिक्स था कि जगे बज्जा कोर्स कर रहा है दस दिन गुजर गए कुछ भी नहीं चीक नहीं आई यह इसके अंदर आया के लेके आया तो जो तुम अपको मिला के नहीं मिला हो हाँ सर उन्होंने अब सटिस्फाइड है बोले कि मैंने इसस टीचर सागर जैसा टीचर नहीं देखा जो कि लाइब फोन कोई भी प्रॉल्म हो, लाइब फोन इस्टूटन के सामने बनाते हैं, आदर कह इस्टूटूट पे जाते तो सर छिपाते हैं, बनाने से ड़ते हैं कि फोन बना या ना बना, लेकिन यहाँ पे सागर साने बहुत ही इनका responsibility है. पहले से लेके चेक करके तो नहीं रख लिए नहीं सर हमें अपना खुद ही फोन देता था जो जो प्रॉलम में जो सिक्षन चला टच सिक्षन चला या फिर माइक सिक्षन जो भी प्रॉलम में वह फॉल्टी फोन लिगा लो और सर ने खुब लाइप ट्रेस करके हम बता दे औ नहीं नहीं जो भी मुबाइल बनाए तो आपका ही बनाए वाकिंग और मैं अपना फोन भी बनाया सर अच्छा और साफ्टर का तो ऐसा ही एक एक कोट के वज़े से हम बैचान सकते कि इसमें क्या खराब है तौफिक सर के लिए थैंक्स क्या बात है वाखी अभी जा के काम कर स वाखी है वाखी एक बार दोडर क्लास बंजें थैंक्यों वेरी मत्म मस्थिम